हाय एवरीवन अभी जो मैंने वीडियो डाली है रिसेंटली एक दो दिन पहले, उसमें मैंने बताया था कि नई Brezza 2022 वाली अपनी उसका ब्रेक बूस्टर लीक हो गया, जिसकी वजह से ब्रेक पैडल की ट्रैवल बढ़ गई, पैडल काफ़ी नीचे जाने लगा, ब्रेक कम लगने लग गए, क्लच भी ठीक से काम नहीं कर रही थी, गियर अटक जा रहे थे। वहाँ पे सर्विस एडवाइजर ने बताया कि ये पहला केस है कि गाड़ी का ब्रेक बूस्टर लीक हुआ है। ये पहला केस है, पूरे दिल्ली एनसीआर में वो पार्ट नहीं था। दो दिन का टाइम उन्होंने मांगा, मंडे को मैं लेके गया था, बोले वेंसडे को पार्ट आ जाएगा, आप डलवा लेना, हम मंगवा लेंगे पार्ट। पार्ट आ गया, मैं बोला क्लच का क्या कह रहा है, क्लच भी ब्रेक बूस्टर की वजह से काम नहीं कर रही। मैं बोला समझ तो मेरे आया नहीं क्योंकि ब्रेक बूस्टर एक अलग चीज़ है। कह रहे क्लच भी उसी से लिंक्ड होती है। मैं बोला ठीक है चलो आपको ज़्यादा पता होगा। कह रहा है उसी से प्रेशर बनाती है क्लच भी ब्रेक बूस्टर से। मैं बोला ठीक है। पार्ट अब डलवाने में जा रहा हूँ, वहाँ पे मैं पहुँच गया। ग्यारह बजे का बोला था कि आप आ जाना, लगभग वेंसडे को आ जाना, रात ट्यूसडे को मैसेज आ गया था कि वेंसडे को आ जाना और आपकी गाड़ी कर देंगे। तो ग्यारह बजे के आसपास गाड़ी उन्होंने खोल दी, वो ब्रेक बूस्टर निकालने के लिए भाई बहुत तामझाम, लगभग एक घंटा लग गया, सारे ब्रेक लाइन्स हटाने पड़े और बहुत देर लग गई। फिर दिक्कत क्या आ रही थी कि ब्रेक बूस्टर के आगे ना एसी की पाइप्स थी जिनमें से जो है उनका वो फ्लो करती है गैस। बोले इसको खोलना पड़ेगा, एसी की गैस निकलेगी, इसको हम रिजर्व कर लेंगे अपनी एक मशीन में, उसी गैस को वापस डाल देंगे। और वो मशीन हमारी ख़राब है, वो मशीन शाम तक ठीक होगी लंच के बाद, तो आपको गाड़ी कल मिलेगी यानी थर्सडे। और मुझे वेंसडे को ही वहाँ से निकलना था, अपना मैं सामान वामान उठा के घर पे शिफ्ट हो गया वापस, तो मुझे तो वापस निकलना था, तो गाड़ी मैंने वहीं छोड़ दी। कैब से कैब करके मैं जुगनू के पास गया, अपनी गाड़ी लेकर आया, सामान गाड़ी में भरा, घर आ गया। तो आज थर्सडे को वो गाड़ी लेने गया था, गाड़ी उन्होंने दे दी और बिल बनाया था कुछ तीन सौ पचास साठ सत्तर रुपये का। बोले कि ब्रेक ऑयल हमने ब्लीडिंग करी है ताकि कोई पाइप खुली रही थी इतनी देर, कोई हवा भर गई होगी तो ब्लीडिंग करी है। मैं बोला देखो इसके तो मैं नहीं दूँगा क्योंकि मैं तो ब्रेक फ्लूइड का लेवल पूरा लेके आया था, वैसे भी आपके प्रोसेस का एक पार्ट है तो मैं इसके पे नहीं करूँगा। बोले चलो देखते हैं, तो उन्होंने वो कर दिया, गाड़ी की वॉशिंग भी करवा दी और गाड़ी मिल गई, अभी एकदम ठीक है, अब फाइनली ठीक हो गई है। और ये देख रहे हो ट्रैवल भी अब काफ़ी कम हो गई है। जुगनू का कहना है कि Brakes पहले से अच्छे लग रहे हैं, क्लच भी एकदम सही काम कर रही है, एसी की कूलिंग है वो भी प्रॉपर कर रही है। तो अगर किसी की गाड़ी में भी ये दिक्कत अचानक आती है, मेरी में अचानक आई थी इसकी में, तो आप ये ब्रेक बूस्टर की दिक्कत हो सकती है, लीक वो कर सकता है। ये तो पहला केस था, मुझे नहीं पता किसी और की Brezza में आया कि नहीं, आपकी में अगर आया है तो बताना, और आए तो यही इसका सोल्यूशन है कि ब्रेक बूस्टर गाड़ी का लीक होगा। पता नहीं कितनी और Brezza कितनी और गाड़ी में आते हैं, लेकिन इसमें अगर आता है तो यही दिक्कत है। Thank you so much.